Shambhavi Mahamudra बस एक रास्ता बना रही है
Passage.
ताकि आपका सबसे भीतरी भाग काम कर सके। शांभवी परमानंद पैदा नहीं कर रही। शांभवी केवल इन चारों को एक सीध में ला रही है ताकि ये सृष्टि का स्रोत अभिव्यक्त हो सके। ये योग के दो रूप हैं। एक है कि आप हर चीज को पवित्र मानते हैं,
Another is,
दूसरा है कि सब कुछ बकवास है।
do you see this body?
क्या आप देख सकते हैं कि ये शरीर, जैसे कि हम बार-बार इस बारे में बात करते आए हैं, जब ये पैदा हुआ था ये इतना छोटा था, अब ये इतना बड़ा हो गया है।
As we've been going through this again and again, when it was born, it was so small, this much. Definitely you didn't
बेशक आपको किसी बाहरी खींचतान की जरूरत नहीं पड़ी इसे इतना बड़ा करने के लिए, है ना?
size. That which is the source of creation.
वो जो सृष्टि का स्रोत है, जिसे आप सृष्टा कहते हैं, वो आपके भीतर से काम कर रहा है, है ना?
Yes? The creator is functioning.
सृष्टा काम कर रहा है। इसका अर्थ है कि वो निर्माता जिसने शरीर और इस अस्तित्व को बनाया है, वो आपके भीतर से काम कर रहा है।
That means the manufacturer of this body and this existence seems to be functioning from within. If the manufacturer is inside, if you allow him to function,
अगर निर्माता आपके भीतर है, अगर आप उसे काम करने की अनुमति दें, तो शरीर में छोटी-मोटी दिक्कतों को ठीक करने में क्या कोई परेशानी होगी?
fixing small flaws in the body, you think it'll be a problem? So,
तो Shambhavi Mahamudra बस एक रास्ता बना रही है
a passage so that your innermost core.
ताकि आपका सबसे भीतरी भाग काम कर सके। अगर आप इसे अनुमति दें तो इसकी प्रकृति ऐसी है।
If you allow it to function, the nature of this
योग में हम आपके सबसे भीतरी भाग को आनंदमय कोश कहते हैं।
refer to People have always talked for ages,
लोग सदियों से कहते आए हैं कि अगर आप ईश्वर के संपर्क में आएंगे तो आप परमानंद का अनुभव करेंगे।
you know, Brahmanand, you know, they've been talking about this.
पता है वो इसकी बातें करते रहे हैं। ये बस बात को समझाने का एक अलग तरीका है।
Your innermost core is referred to as
आपके अंतरतम को आनंदमय कोश कहा जाता है।
Now, all we are trying to physical body, the mental body, pranic body, and the etheric,
अब हम बस इतना ही कर रहे हैं कि हम भौतिक शरीर, मानसिक शरीर, ऊर्जा शरीर और आकाशीय शरीर को एक सीध में लाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आपका अंतरतम यह आनंद शरीर अभिव्यक्ति पा सके।
so that core within you,
शांभवी परमानंद पैदा नहीं कर रही।
the Shambhavi
शांभवी केवल इन चारों को एक सीध में ला रही है ताकि ये सृष्टि का स्रोत अभिव्यक्त हो सके। आपके भीतर मौजूद सृष्टि का स्रोत, वो सृष्टा अगर अभिव्यक्त हो सके, तो क्या आपको लगता है कि आपके दिल, लिवर या किडनी को ठीक करना कठिन होगा?
manufacturer,
जब निर्माता बाहर निकलकर काम करने लगता है तो सब कुछ ठीक हो जाता है।
when he comes out and begins to function, everything
आप देखेंगे कि एक चमत्कार की तरह सेहत सुधर जाएगी।
miraculously,
मैं आपको हजारों ऐसे लोग दिखा सकता हूं जिन्होंने बस यूं ही अपनी बीमारियों से छुटकारा पा लिया, जैसे कोई चमत्कार हो।
I can show just like that.
क्या यह चमत्कार है? आपको जो भी चीज समझ नहीं आती आप उसे चमत्कार कहेंगे, है ना?
Anything that, isn't it?
मान लेते हैं कि आप बिजली के बारे में कुछ नहीं जानते और मैं आपसे कहता हूँ, आप बस देखते रहिए। मैं बस इस दीवार को छूऊँगा और सारे हॉल में जगमग रोशनी हो जाएगी। क्या आप मेरा यकीन करेंगे? आप मेरा यकीन नहीं करेंगे। आप कहेंगे, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। अब अगर मैं बटन दबाता हूँ और अचानक हर तरफ़ रोशनी हो जाती है तो आपको लगेगा कि मैं ईश्वर का बेटा हूँ या पैगंबर हूँ या खुद भगवान हूँ, आपकी संस्कृति के अनुसार, है ना?
Isn't it? Anything.
कोई भी चीज़ जिसे आप नहीं समझते, वो आपके लिए एक चमत्कार है।
Either
या तो जीवन में कुछ भी चमत्कार नहीं है, सब कुछ कारण और प्रभाव के बीच होता है, या सब कुछ एक चमत्कार है। क्या यह जीवन एक चमत्कार नहीं? मैं और आप बैठे हैं इस गोल ग्रह पर जो तेज रफ्तार से घूम रहा है, क्या यह चमत्कार नहीं है? हम यहाँ बैठकर ये सारी बेकार की बातें कर रहे हैं, क्या यह चमत्कार नहीं है? तो अगर आपके पास इसे देखने के लिए आँखें हों तो सब कुछ चमत्कार है, या कुछ भी चमत्कार नहीं है। जीवन को देखने के ये दो तरीके हैं, ये योग के दो रूप हैं। एक है कि आप हर चीज को पवित्र मानते हैं,
another is
दूसरा है कि सब कुछ बकवास है। लेकिन अभी आपकी समस्या यह है कि आपको जो पसंद है वो पवित्र है, आपको जो पसंद नहीं वो बकवास है। यही समस्या है, यही फंदा है। सब कुछ पवित्र है, ये जीवन जीने का एक सुंदर तरीका है। सब कुछ बकवास है, ये भी जीने का एक सुंदर तरीका है। ये लोग पवित्र हैं, ये लोग गंदे हैं, ये भाव आपको नष्ट कर देगा।